हम सबों का सत्य बातों पर बहुत विश्वास है। जब भी हम किसी से पूछते हैं या दूसरा व्यक्ति हमसे कुछ बात कहता है तो हम पूछते भाई सच में ऐसी बात है? क्या ये सच है? क्या ये सत्य बातें बोल रहा है, बोल रही है? तो हम ज़रूर इस बात का पता लगाते हैं कि जो बातें बताई जा रही हैं, मैं जो सुन रहा हूँ, क्या वो सचमुच में सत्य घटनाओं पर आधारित है। तो सत्य के बारे में कई प्रकार के अलग-अलग विचारधाराएँ लोग कहते हैं, लेकिन जहाँ तक परमेश्वर का वचन है और जहाँ तक जो सच्चाई की बात है सच के बारे में, कि सच कभी झूठ नहीं बोलता, सच कभी बदलता नहीं, सत्य हमेशा सत्य ही रहता है, वो किसी भी तरीके से बदला नहीं जा सकता, चाहे वो नकारात्मक रूप से हो या सकारात्मक रूप से हो। और इसी को ध्यान में देखते हुए हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जो था वो सत्य की गवाही देने के लिए आया, क्योंकि सत्य इतना महत्वपूर्ण है हमारे जीवनों में। अगर हमारे जीवनों में सत्य नहीं है, सच्ची बातें नहीं है, आ, सच का कोई बोल वाला नहीं है, तो फिर हमारा जीवन तो व्यर्थ हुआ, कोई फायदा नहीं उसका जी, जीने का, है ना। तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके सामने इस बात को लाने की कोशिश करूँगा कि प्रभु यीशु मसीह का जन्म क्यों हुआ। अब कई लोग बोलते हैं भाई प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ क्रिसमस, ताकि हम क्रिसमस मना सके, अच्छे खाना खा सके, अच्छे कपड़े पहन सकें, चर्च जा सकें और एक प्रकार का उत्सव भी महा मना सके। लेकिन लेकिन यही उसका अंत नहीं है। एक्चुअली ये उसका तो बिगिनिंग भी नहीं है, शुरुआत भी नहीं है। प्रभु यीशु मसीह का जन्म क्यों हुआ? और जन्म इसलिए हुआ कि वो हमारे लिए आ, मारा जाए, क्रूस पर चढ़ा जाए और उसके बाद तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और यही एक बात सत्य है। अब लीजिए ना, प्रभु यीशु मसीह जब पिलातुस के सामने खड़ा हुआ तो उसने कई बातें कही। उनमें से एक बात जो मैं आपके सामने रखना माँगता हूँ और वो ये है कि उसका जन्म क्यों हुआ। यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह बड़े स्पेसिफिक रूप से विशेष करके बताते हैं कि यीशु मसीह का जन्म क्यों हुआ। मैं आपके लिए पढ़ूँगा यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका अठारहवां अध्याय, यूहन्ना उसका अठारहवां अध्याय और उसका सैंतीस पद। पिलातुस ने उससे कहा, अर्थात यीशु मसीह से कहा, तो क्या तू राजा है?
यीशु ने उत्तर दिया, तू कहता है कि मैं राजा हूँ, मैंने इसलिए जन्म लिया और इसलिए जगत में आया हूँ कि सत्य पर गवाही दूँ। जो कोई सत्य का है वह मेरा शब्द सुनता है। फिर से सुनिए, मैंने इसलिए जन्म लिया, इसलिए जगत में आया है कि सत्य पर गवाही दूँ। जो कोई सत्य का है वह मेरा शब्द सुनता है। कहने का मतलब यह है कि अगर हम सत्य की परिभाषा के बारे में हम सोचें कि सत्य क्या है, तो वो एक व्यक्तित्व है। अब प्रभु यीशु मसीह ने एक बार क्या कहा, हम पढ़ते हैं यूहन्ना उसका चौदह अध्याय और छठवां पद, आप शायद जानते भी होंगे, लिखा हुआ है कि भाई मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। ये बात सत्य है, सच है और पूरे विश्वास योग्य करने लायक है। आप सत्य की बात कर रहे हैं, हम हम झूठ नहीं बोलते हैं, परमेश्वर का वचन झूठ नहीं बोलता है, यीशु मसीह झूठ नहीं बोलता है। और वो सच सच बात यहाँ पर कहता है कि मेरा जन्म ही इसीलिए हुआ कि मैं सत्य की गवाही दूं, क्योंकि आजकल सत्य लोग बेचने की कोशिश करते हैं, चाहे आप कोर्ट कचहरी में चले जाइए, चाहे आप मिलिट्री में चले जाइए, चाहे आप राजनीतिक में चले जाइए, चाहे पारिवारिक समस्याओं में चले जाइए, अगर जहाँ भी मेरे को अगर अपने अपने ऊपर कोई बात बदलवाना है तो कभी-कभी पैसा दे करके लोग बदलवा बदलवा लेते हैं, गवाही बदल जाते हैं। और ज़्यादातर हाँ ऐसा तो नहीं होता, लेकिन कभी ना कभी इस प्रकार की बातें होती है। लेकिन हम यहाँ पर सत्य की बात बोल रहे हैं। जब प्रभु यीशु मसीह ने कहा मैं इसलिए आया कि मैं सत्य की गवाही दूं, और सत्य कौन है? सत्य प्रभु यीशु मसीह है। हाँ, उसने कहा मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, वाक्य है जो प्रभु यीशु मसीह ने पिलातुस के सामने कहा। फिर पिलातुस ने पूछा भाई सत्य क्या है? उसका प्रभु यीशु मसीह ने जवाब नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि भाई सत्य तो आपके सामने ही खड़ा हुआ है, तो कोई वाक्य देने की, कोई रिस्पॉन्स देने की, कोई प्रत्युत्तर देने की तो बात ही नहीं उठती है, है कि नहीं? चलिए और भी देखते हैं सत्य के बारे में जो प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए वो गवाही देने आया कि सत्य क्या है, सत्य के बारे में क्या गवाही है, हम जरा कुछ देख लेते हैं। आइए हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका आठवां अध्याय और चौदह पद। यूहन्ना उसका आठवां अध्याय और उसका चौदह पद। यीशु ने उनको उत्तर दिया, यदि मैं अपनी गवाही आप देता हूँ तो भी मेरी गवाही ठीक है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं कहाँ से आया हूँ और कहाँ को जाता हूँ, परंतु तुम नहीं जानते कि मैं कहाँ से आता हूँ और कहाँ को जाता हूँ। तो यीशु मसीह अपनी गवाही देता है कि मैं कहाँ से आया हूँ। कहाँ से आया? प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग से आया। जी हाँ, त्रि एक परमेश्वर का वो विशेष भाग है जो प्रभु यीशु मसीह है, जैसे पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, ये त्रि एक परमेश्वर का एक विशेष भाग है। तो यीशु मसीह ये गवाही देने आया कि एक त्रि एक परमेश्वर है, और उसमें से जो सत्य की गवाही वो ले देने आया, उसमें वो खुद एक आ, सत्य की बात अपने जीवन में लाता है। अच्छा, सत्य के बारे में जरा और कुछ देख लेते हैं कि क्यों प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में जन्म लिया सत्य की गवाही देने के लिए, और सत्य के बारे में क्या लिखा हुआ है हम पढ़ेंगे यूहन्ना उसका सत्रह अध्याय और सत्रह पद, जरा वहां पर देख लेते हैं जहां पर प्रभु यीशु मसीह अपने बारे में कहते हैं और एक प्रार्थना के द्वारा कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें करते हैं। लिखा हुआ है कि इस प्रार्थना के समय उन्होंने क्या कहा? सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, तेरा वचन सत्य है। ये प्रभु यीशु मसीह गवाही देने इसलिए आया कि जो बाइबल आपके हाथ में है, हमारे हाथ में है, परमेश्वर का वचन, ये सत्य है, इसमें कोई झूठ नहीं है। इसमें अगर कोई किसी के बारे में नकारात्मक चीजें भी लिखी गई हैं तो वो भी सत्य है। हर बात, एक एक बिंदु परमेश्वर के वचन में सत्य की ओर हमें दर्शाता है। तो क्या लिखा हुआ है? सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, क्योंकि तेरा वचन क्या है? सत्य है। बाइबल, परमेश्वर का वचन एक सत्य वचन है। तो क्या आप इसको सत्य रूप में ग्रहण करते हैं? क्या आप परमेश्वर के वचन को अधिकाई से मनन करते हैं? मैं सिर्फ यहाँ पर पढ़ने की बात नहीं कह रहा हूँ, है? मैं यहाँ पर पढ़ने की बात नहीं कह रहा हूँ, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ पढ़ने के बाद उस पर क्या आप मनन करते हैं, ध्यान देते हैं, उस पर चलते हैं। अब उदाहरण के रूप में मेरे माँ बाप ने मुझे क्या सिखाया? बेटा सत्य बोला करो। आपके माँ बाप ने भी यही सिखाया होगा, हमारे गुरु लोगों ने भी यही सिखाया, हमारे टीचर सबने कहा कि सत्य बोलो, सत्य अच्छे काम करो, जो सत्य की राह दिखाते हैं। लेकिन क्या हमने हर समय सत्य की गवाही दी? क्या हमने हर समय सच बोला? नहीं, मैं तो अपने बारे में कह सकता हूँ भाई मैंने कई बार झूठ बोला। <laughs> मुझे शर्मिंदगी भी होती है, लेकिन ये सच है, ये सच है कि मैंने कई बार झूठ बोला।
और वो इसलिए हुआ क्योंकि मेरे मन में, मेरे व्यक्तित्व में पाप का दबाव था, पाप मेरे जीवन में चारों तरफ था। लेकिन प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करने के बाद, सत्य को ग्रहण करने के बाद, अब मुझे दोबारा सोचना पड़ता है झूठ के बारे में। हाँ, क्योंकि पवित्र आत्मा जो है वो क्या करता है? हम्म, अरे भाई क्यों तुम झूठ बोल रहे हो? और एकदम से मन को क्या करता है? कचोटता है, पिंच करता है, चुभाता है कि तुम्हें सत्य बोलना है, चाहे कुछ भी हो जाए। और ये कौन करता है? पवित्र आत्मा। अब पवित्र आत्मा के बारे में भी प्रभु परमेश्वर क्या कहते हैं, जरा उसी को देख लेते हैं। यूहन्ना उसका सोलहवां अध्याय और तेरहवां पद क्या लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में, जरा देख लेते हैं। यहां लिखा हुआ है, परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वह अपनी ओर से न कहेगा, परंतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। तो हम देखते हैं यहां पर पवित्र आत्मा भी क्या है? सत्य का आत्मा। अब हमने देखा तीन चीजें। प्रभु यीशु मसीह गवाही देने आए सत्य की, है ना, सत्य की, ट्रुथ की गवाही देने आए। अब वो ट्रुथ में, उस सत्य में कौन कौन है? एक तो प्रभु यीशु मसीह ने कहा मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं। फिर हमने देखा कि परमेश्वर का वचन सत्य है, है ना, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र कर, क्योंकि तेरा वचन क्या है? सत्य है। अब यहां पर हम देखते हैं यूहन्ना उसका सोलहवां अध्याय और तेरहवें पद में कि भाई सत्य का आत्मा अर्थात पवित्र आत्मा की बात यहां पर हो रही है। ठीक है, सत्य का आत्मा का मतलब है पवित्र आत्मा। तो प्रभु यीशु मसीह यहां पर कहते हैं, परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वो अपनी ओर से कुछ न कहेगा, परंतु जो कुछ वह सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। वह मेरी महिमा करेगा, क्योंकि वह मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा। कितनी अच्छी बात यहां पर परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ है कि सत्य का आत्मा। देखिए, सिर्फ सत्य एक जगह पर नहीं है, वो तीन भागों में यहां पर प्रभु यीशु मसीह के द्वारा बटा हुआ है। प्रभु यीशु मसीह खुद सत्य है, परमेश्वर का वचन सत्य है, और परमेश्वर की आत्मा जिसे हम कहते हैं पवित्र आत्मा, वो भी सत्य है। तो जब हमारे सामने प्रभु यीशु मसीह ये गवाही देते हैं कि मेरा जन्म इसलिए हुआ कि सत्य की गवाही दूं, ठीक है? तो उन्होंने ये बात बताया कि ये जीवित परमेश्वर का वचन है, प्रभु यीशु मसीह जीवित परमेश्वर का पुत्र है, पवित्र आत्मा जीवित परमेश्वर की आत्मा जो सत्य की आत्मा है वो हमारी अगुवाई करता है, हमारे व्यक्तित्व में बातें करता है, हमारे मन में बातें करता है, हमारी आत्मा में बातें करता है पवित्र आत्मा। यदि यदि हम उसको बातें करने दें वचन के द्वारा, जो सत्य का वचन। अभी आप, मैं आपके सामने क्या पढ़ रहा हूं? कोई कथा कहानी तो नहीं पढ़ रहा हूं, मैं आपके सामने अभी परमेश्वर का वचन दे रहा हूं। और वो वचन क्या है? वो वचन सत्य है, है ना? और प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं इसलिए, मेरा जन्म इसलिए हुआ कि क्या करूं? सत्य की गवाही दूं। और यही जो सत्य की गवाही देने के लिए प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ क्रिसमस के दिन, उन्होंने अपने प्राण हमारे पापों के लिए दे दिए, ये सत्य बात है। उसने हमारे लिए अपने आप को जिलाया, ये भी सत्य है। और आज वो जीवित परमेश्वर है, ये भी सत्य है। तो भाई जब ये यीशु मसीह सत्य है तो हमें और क्या चाहिए? किसका वचन चाहिए? कहां पर जाएंगे हम? लोग तो बाजारों में बहुत बेच रहे हैं इस नाम पर, सत्य के नाम पर बहुत सारी बातें, है ना। आपने देखा होगा बाजार में बहुत सारी डुप्लीकेट सामान मिलता है, है ना। ये ये जो साहब कंपनी, ब्रांडेड कंपनी है ना, बिल्कुल वैसे ही है और बहुत चीप है, बहुत सस्ता है। आपको पचास हजार रुपए देने की जरूरत नहीं, सिर्फ एक हजार में आप खरीद सकते हैं। लेकिन वो क्या है? डुप्लीकेट है, वो सत्य नहीं है, मिलावट है उसमें, अशुद्धता है, अपवित्रता है, मिलावट है, प्लास्टिक है। जी हाँ, वो सत्य नहीं है। सत्य सिर्फ यहाँ पर हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह में पाया जाता है, उसी की गवाही देने के लिए वो आए। और फिर वचन के बारे में हमने जैसे देखा कि वचन जो हम हमारे पास है, बाइबल, जिसे हम साधारण भाषा में बोलते हैं बाइबल, जो परमेश्वर का जीवित वचन है, वो सत्य वचन है। कितना हम उसे पढ़ते हैं, जब हम उसे पढ़ेंगे, उस पर ध्यान देंगे, उस पर मनन करेंगे, उसके अनुसार चलेंगे, तो क्या होता है? हम सत्य की गवाही देते हैं प्रभु यीशु मसीह के साथ। जी हाँ, जो प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया है वो भी यीशु मसीह के साथ सत्य की गवाही देते हैं। अभी मैं आपके सामने किसकी गवाही दे रहा हूं? अपनी गवाही नहीं दे रहा हूं या किसी और दूसरे बड़े लोग की गवाही नहीं दे रहा। मैं भाई प्रभु यीशु मसीह और उसके वचन की गवाही दे रहा हूं कि वो सत्य है। तो क्या आप इस वचन की गवाही दूसरों तक पहुंचाते हैं? अपने आप तो अपने आप को आप भर लीजिए वचन से, लेकिन इसके साथ ही साथ इसको आप दूसरों तक इस सत्य के वचन को सुनाएं ताकि दूसरे लोग भी जान सके इस सत्य के बारे में, है ना। तो प्रभु यीशु मसीह सत्य है, उसका वचन सत्य है। और फिर तीसरी बात हम देख रहे हैं कि वो सत्य का आत्मा अर्थात पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा जो हमारे जीवनों में फल लाता है, हमारे जीवनों में एक नया जीवन डालता है, हमें सत्य की आत्मा हमारे जीवन में लाता है, हमारे जीवन को बदल देता है। जब हम गलत काम करते हैं तो पवित्र आत्मा बोलता है, नहीं नहीं, ये गलत है। कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ और शायद आपके साथ भी ऐसा ही हुआ होगा। सत्य का आत्मा हमारे साथ गवाही देता है कि भाई यीशु मसीह के पद चिन्हों पर चलो, परमेश्वर के वचन पर चलो, है ना। तो ये जो बात यहाँ पर हम देखते हैं, यीशु मसीह का जन्म इसलिए हुआ कि वो सत्य की गवाही दे। एक और पद में आपके सामने पढ़ना मांग, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका पंद्रहवां अध्याय और उसका छब्बीस पद क्या लिखा हुआ? परंतु जब वह सहायक आएगा, अर्थात पवित्र आत्मा जब आएगा, जिसे मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से भेजूँगा, अर्थात सत्य का आत्मा। देखिए वही सत्य का आत्मा की बात हो रही है, जो पिता की ओर से निकलेगा और वह मेरी गवाही देगा। तो पवित्र आत्मा किसकी गवाही देगा? प्रभु यीशु मसीह की गवाही देगा। आप और मैं जो प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं, प्रभु यीशु मसीह को मानते हैं, प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में लिया है, विश्वासी है, नया जन्म हुआ है, तो आपको और मुझको किसकी गवाही देना है? अपनी गवाही नहीं देना है, अपने आप को ऊँचा नहीं बढ़ाना है, या किसी संस्था को ऊँचा नहीं बढ़ाना है, किसी व्यक्तित्व को ऊँचा नहीं बढ़ाना है, सिर्फ और सिर्फ प्रभु यीशु मसीह की गवाही देना है। क्योंकि पवित्र आत्मा किसकी गवाही देता है? प्रभु यीशु मसीह की। वचन किसकी गवाही देता है? प्रभु यीशु मसीह की। प्रभु यीशु मसीह ने किसकी गवाही दी? अपनी गवाही दी, है ना, कि मेरा जन्म इसलिए हुआ कि मैं सत्य की गवाही दूँ। तो आप और मैं, एक प्रैक्टिकल यहाँ पर लेसन है, एक शिक्षा है कि आप और मैं भी प्रभु यीशु मसीह की गवाही अपने मुँह के शब्दों के द्वारा, पहली बात। दूसरी बात, अपने जीवन के द्वारा, है ना, अपने व्यवहार के द्वारा हम प्रभु यीशु मसीह की गवाही दें। जैसे कि किस तरह से हम बात करते हैं, प्रेम से बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह की गवाही देते हैं। अगर बहुत आ, गलत तरीके से बुरी बात बोलते हैं तो क्या ये प्रभु यीशु मसीह की गवाही होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। है, हमारा व्यवहार दूसरों के प्रति कैसा है? प्रेम वाला है या आ, बिल्कुल जैसे बोलते हैं ना, दुष्टता के रूप में या बैर, इस प्रकार की संबंध है? नहीं, ऐसा नहीं होना है। देखिए प्रभु यीशु मसीह ने मत्ती उसके पाँचवें अध्याय में क्या कहा? तुम्हारा जो जीवन है, तुम्हारा चाल चलन उस दिए के समान होना चाहिए जो दूसरों को प्रकाश दे सके।
जी हाँ, और वो नमक के समान होना चाहिए जिसमें टेस्ट है। हम लोग नमक डालते हैं ना खाने में, क्यों डालते हैं नमक? भाई थोड़ा खाना क्या होता है, टेस्टी हो जाता है, है कि नहीं? आप देख लिए, अगर खाने में सब्जी में नमक कम पड़ जाए, दाल में कम नमक हो जाए, तो भैया हम बोलते हैं नमक कहाँ है, नमक दो, थोड़ी सी चुटकी सी नमक, और खाना टेस्टी बन जाता है। ठीक उसी प्रकार से आपका व्यवहार, हमारा व्यवहार, हमारा रिस्पॉन्स, हमारी प्रतिक्रिया प्रभु यीशु मसीह के साथ रहने से कैसा होना चाहिए? टेस्टी होना चाहिए, दूसरों के लिए आशीष का कारण होना चाहिए, प्रेम की भाषा बोलनी चाहिए, अच्छे काम, भले काम, धार्मिक काम प्रभु के लिए करते रहना चाहिए। हाँ, तभी हम क्या बनेंगे? प्रभु यीशु मसीह की गवाही देंगे। और लिखा हुआ है, तुम्हारे अच्छे कामों को देखकर आ, स्वर्ग में जो पिता है, परमेश्वर है, लोग उसकी बड़ाई करें। क्या पर हम नहीं चाहते कि परमेश्वर की बड़ाई हो हमारे जीवन के द्वारा? भाई कितना समय है, है? साठ साल, सत्तर साल, नब्बे, सौ, ज्यादा से ज्यादा, है? लेकिन जो हम परमेश्वर की गवाही मुंह के द्वारा कि हाँ प्रभु यीशु मसीह हमारा उद्धार करता है और साथ ही साथ वो हमारा प्रभु है और मैं अपने जीवन के द्वारा ये दिखाता हूं, दिखाती हूं, तो क्या होता है? हम प्रभु की गवाही देते हैं। तो जिस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह का जन्म इसलिए हुआ कि सत्य की गवाही दे, आपका मेरा जन्म भी इसीलिए हुआ कि हम उस परमेश्वर पिता की गवाही दें। जन्म से जैसे हम प्रभु में आगे बढ़ते हैं और दूसरों को उद्धार के बारे में बताएं, वचन के बारे में बताएं और अपने जीवन के द्वारा प्रभु यीशु मसीह की महिमा करें। कितनी अच्छी बात है जब हम इस प्रकार से परमेश्वर की महिमा अपने जीवन के द्वारा हम करते हैं। आइए हम इस बात को जान लें कि मेरा जन्म क्यों हुआ, इसलिए कि प्रभु ने मुझे चुना और उसकी मैं गवाही दूं। परमेश्वर आपको आशीष दे, जैसे कि आप उसके लिए जीते हैं, उसके लिए अपना जीवन बिताते हैं। बस गवाही प्रभु यीशु मसीह की दीजिए, वचन की दीजिए, पवित्र आत्मा की दीजिए। परमेश्वर हमारी इसमें अगुवाई करे।